कक्षा 11 के सभी विद्यार्थियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं आपका 21 मार्च के दिन annual exam है, ठीक है, एमपी बोर्ड में आपका पेपर है, तो उसी के लिए मैं लगातार आपको तैयारी कराने में कोई कसर नहीं छोड़ रहा हूँ। मैंने आपको पहले भी 2 से 3 मॉडल पेपर कंप्लीट करा दिए हैं। चलिए एक बेहतरीन सा एक और मॉडल पेपर मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूं। तो 4 से 5 मॉडल पेपर आप अच्छे से लगा लोगे ना तो बिल्कुल आप टॉपर बन जाओगे। केवल 4 भी कर लोगे ना तो 70 नंबर तक पक्के हो जाएंगे, ठीक है बेटा। हर जिले में अलग-अलग तरह के पेपर आ रहे हैं, इतना तो आप भी जानते हैं, तो हर जिले का रियल पेपर मिल पाना संभव नहीं है। इसलिए ये बेहतरीन सा जो मॉडल पेपर है, इस मॉडल पेपर को आपको अच्छे से कंप्लीट करना है। चलिए तो शुरू करते हैं। हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग कहलाता है, वे भक्ति काल को कहते हैं हिंदी साहित्य का। चन्न मल्लिकार्जुन का अर्थ होता है शिव, ठीक है। प्रेमचंद का प्रसिद्ध उपन्यास है गबन। क्या है प्रेमचंद का प्रसिद्ध उपन्यास? गबन। शास्त्रीय कलाओं का मूलाधार है लोक कला। भारत में छपने वाला पहला अखबार था बंगाल गजट। रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं? तो रचना के आधार पर वाक्य के होते हैं 3 भेद। राजनीतिज्ञ जनता को बड़े-बड़े सपने दिखाते हैं। गीत फरोश कविता के रचयिता है भवानी प्रसाद मिश्र। जामुन के पेड़ के नीचे दबे आदमी की फाइल भी पूर्ण हो चुकी थी। मध्य प्रदेश में भीमबेटका की गुफाएं शैल चित्रों के लिए जानी जाती है। शब्दकोश में न केवल शब्द, शब्दों के अर्थ बताता है बल्कि शब्दों का खजाना होता है। प्रबंध काव्य के 2 भेद होते हैं, महाकाव्य और खंड काव्य। सही जोड़ी है मुतमईन का पहले का आश्वस्त आ जाएगा, भारत माता का जाएगा जवाहरलाल नेहरू, खडेरों की दानी तीसरे का आपका जाएगा 120 कुइया। सरकारी पत्र का आपको मिलान करना है औपचारिक पत्र से। खंड काव्य का जाएगा पंचवटी।
हिंदी शब्दकोश में लगभग कितने शब्द हैं? तो 5 लाख शब्द है। बिंब का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? मूर्त स्वरूप प्रदान करना। शब्द गुण के कितने प्रकार होते हैं? तो 3 प्रकार होते हैं शब्द गुण के। अपनी करनी पार उतरनी लोकोक्ति का क्या अर्थ है? पर स्वयं के परिश्रम से ही व्यक्ति को सफलता मिलती है। धनराम कुशाग्र बुद्धि का बालक था, ये आपके गलत रहेगी। कृष्णा सोबती ने देशभक्ति से संबंधित कहानियां लिखी, ये असत्य रहेगा। तातुस ने बेबी को पढ़ने के लिए बांग्ला अभिधान पुस्तक दी थी, ये असत्य रहेगा। टिप्पणी का मुख्य उद्देश्य मामलों को लटकाना है, असत्य रहेगा। रोला एक क्या है? मा-, एक मात्रिक समछंद है, सत्य रहेगा। राष्ट्रभाषा के लिए संपर्क भाषा शब्द का प्रयोग होता है। इतना हो गया ये। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर अपन देखेंगे प्रगतिवाद, प्रगतिवाद के दो कवि तथा उनकी एक एक रचना के नाम बताइए। भारतेंदु युग के दो लेखकों के नाम लिखिए। कबीर ने अपने को दीवाना क्यों कहा? पूरे क्वेश्चनों का सॉल्यूशन दूंगा बेटा, मैंने आपसे वादा किया ना, एकदम ओरिजिनल चीज बताऊंगा, गलत चीज नहीं बताऊंगा, जो परीक्षा हाल में आपको देखने को मिलेगी। जो बच्चा मेरे द्वारा पेपर बताया गया एक पेपर को करेगा ना, set A B C D, चार पेपर है, चार पेपर कर, मेरी गारंटी यदि एक नंबर का भी कर जाए बेटा, पर शर्त यह है कि चार पेपर है, ठीक है। तो द्विवेदी युग की कुछ विशेषताएं लिखिए। निबंध को गद्दी की कसौटी क्यों कहा गया है? शिव शंभू की दो गायों की कहानी के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहता है? आज़ादी से पूर्व किसानों को किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ा था? सुनील कौन था? उसने बेबी की सहायता किस प्रकार की? ले कितने प्रकार की होती है? इंटरनेट पत्रकारिता की दुनिया ने दुनिया को किस तरह समेट लिया? उदाहरण सहित लिखिए। पटकथा को लिखते समय किन किन बातों का ध्यान रखना जरूरी है? महाकाव्य और खंड काव्य में अंतर बताना है। मुक्तक छंद की परिभाषा उदाहरण सहित। लक्षणा शब्द शक्ति की परिभाषा आपको उदाहरण से बतानी है। ये रहेगा आपका क्वेश्चन नंबर चौदह। काला अक्षर भैंस बराबर आंखों का तारा होना। राजभाषा की विशेषताएं बतानी है आपको। यहाँ पर देखो, स्नान करो और विद्यालय जाओ, इसका सरल वाक्य बताना है। बढ़िया से है ना बेटा, बढ़िया से। भारतेंदु भवानी प्रसाद मिश्र अथवा दुष्यंत कुमार के काव्यगत परिचय निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर बताइएगा। दो रचनाएं, भाव पक्ष, कला पक्ष, साहित्य में स्थान। बाल मुकुंद गुप्त तथा प्रेमचंद की काव्यगत परिचय निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर लिखिए। इंटरनेट का उपयोग पर भाई बहन के मध्य होने वाले संवाद को लिखिएगा, ठीक है। यहाँ से अपन देख सकते हैं, ये हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ठीक है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर है आगे, इसके बाद में अथवा रहेगा यहाँ से, ठीक है भैया। आगे की बात अपन करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा ये क्वेश्चन नंबर आपका क्वेश्चन नंबर बीस, ये इसका अथवा रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, संदर्भ प्रसंग व्याख्या, ये आपका रहेगा आगे, यहाँ से देख सकते हैं, थोड़ा छोटा कर देंगे,
इंस्टाग्राम पे।
ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर बाईस है और ये रहेगा आपका क्वेश्चन नंबर तेईस। चलिए तो पूरा पेपर बता दिया मैंने, आप सॉल्यूशन को अच्छे से देख लेते हैं।
यहाँ से देख सकते हैं आप क्वेश्चन नंबर जो छः है ये देखिएगा, प्रगतिवाद के कवि और उनकी एक एक रचनाओं के नाम बताइएगा। ठीक है, हो गया। नागार्जुन, युगधारा, सतरंगे पंखों वाली प्यासी पथराई आंखें, केदारनाथ अग्रवाल का युग युग की गंगा, फूल नहीं रंग बोलते हैं। अब देखो आगे देखते हैं, भारतेंदु युग के दो लेखकों के नाम बताना है, प्रताप नारायण मिश्र और चौधरी बद्री नारायण प्रेमधन। कवि ने, कबीर ने अपने आप को दीवाना क्यों कहा है? यहाँ दीवाना का अर्थ है पागल। किसी के प्रेम में डूबा हुआ व्यक्ति दीवाना कहलाता है। कबीर भी प्रभु की भक्ति में लीन है, जबकि संसार बाह्य आडंबरों में उलझकर ईश्वर की खोज कर रहा है, इसलिए कबीर ने स्वयं को दीवाना कहा है। मीरा जगत को देखकर क्यों रोती है? ये हो गया इतना। मीरा कृष्ण के प्रति भक्ति की, कृष्ण की जो भक्ति के अनन्य भक्ति में लीन थी, ठीक है, और, और वहाँ पूर्ण रूप से समर्पण भाव के साथ अपने आराध्य को अपना पति मानकर उन पर सब कुछ सर्वस्व न्यौछावर कर देती है, जबकि संसारिक जो लोग हैं निजी स्वार्थ के चलते उनकी आलोचना करते हैं, उन्हें उलाहने देते हैं और उन पर तीखे प्रहार करते हैं, यहाँ तक कि उन्हें विषपान करने के लिए भी विवश कर दिया जाता है। इसलिए मीरा जगत को देखकर रोती है। द्विवेदी युग की गद्य की कुछ विशेषताएं बताइए। देशभक्ति, मानव प्रेम और अंधविश्वासों तथा रूढ़ियों का विरोध। इतना हो गया। निबंध को गद्य की कसौटी क्यों कहा जाता है? हो गया इतना भैया। आगे बढ़ेंगे। ये क्वेश्चन नंबर आपका नौ है, शिव शंभू की दो गायों की कहानी के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहता है? ये इसका अथवा रहेगा। यहाँ पर देखिए ध्यान से, इतना हो गया है। क्वेश्चन नंबर दस, फटाफट फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, है ना, अच्छे से तैयार कर लो, पूरी जवाबदारी।